सुविधा होगी। साथियों, इंफ्रास्ट्रक्चर का स्वास्थ्य ठीक करने के साथ-साथ सरकार नागरिकों का स्वास्थ्य भी आप सभी को, देश के जन-जन को सस्ती और उत्तम स्वास्थ्य सेवाएं देने के लिए भी प्रतिबद्ध है। रायबरेली खुद भी स्वस्थ रहे और पूरे क्षेत्र को स्वस्थ रखे, इसके लिए यहां पर बन रहे एम्स के काम को और गति दी गई है। आज यहां सवा चार सौ करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से बनने वाले मेडिकल कॉलेज, अस्पताल और हॉस्टल का लोकार्पण और शिलान्यास किया गया है। मुंशीगंज में बनने वाला ये मेडिकल कॉलेज और अस्पताल यहां के एम्स का ही हिस्सा है। इसका लाभ पूरे रायबरेली और आसपास के दूसरे जिलों को होने वाला है। सरकार स्वास्थ्य के साथ-साथ घर देने की भी चिंता कर रही है। केंद्र सरकार साल 2022 तक देश के हर गरीब परिवार को पक्की छत देने का प्रयास कर रही है। इसके लिए प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अब तक देश में सवा करोड़ से ज्यादा घरों का निर्माण पूरा किया जा चुका है। जिनको घर मिलने वाला है उनको चाबी दे दी गई है और ये जो दिवाली गई उन्होंने अपने नए घर में दिवाली भी मनाई है। रायबरेली में भी जैसा अभी योगी जी ने बताया, अब तक तेईस हजार से भी ज्यादा घरों की चाबी मेरे गरीब परिवारों को, भाई बहनों को दी जा चुकी है। थोड़ी देर पहले ही 500 और नए घर बनाने की शुरुआत भी की गई है। ये जो घर बन रहे हैं ये पहले की तरह सिर्फ चार दीवारें नहीं है। हमारा प्रयास है कि हम जो घर बना के दें उसमें नल भी हो और नल में जल भी हो।
बिजली का कनेक्शन भी हो, गैस का कनेक्शन भी हो और इज्जतगर शौचालय तो जरूर हो। भाइयों और बहनों, देश के इतिहास में दोस्तों, देश के इतिहास में आज का दिन एक और वजह से भी बहुत विशेष है। 1971 में आज के ही दिन भारत की वीर सेना ने आतंक, अत्याचार और अराजकता की प्रतीक शक्तियों को धूल चटाई थी। इस युद्ध का हिस्सा रहे देश भर के सभी सैनिकों को मैं नमन करता हूं। जो सैनिक इस युद्ध में शामिल हुए, शहीद हुए, जिसमें उत्तर प्रदेश के भी अनेक वीर सपूत थे, उनको भी मैं 130 करोड़ देशवासियों की तरफ से श्रद्धा सुमन अर्पित करता हूं। सेना के शौर्य समर्पण के प्रति दिसंबर के सर्द मौसम में भी सरहद पर तैनात अपने प्रहरियों का गौरवगान करने के लिए आप सभी दोनों हाथ उठाकर, मुट्ठी भींचकर, दोनों हाथ ऊपर कीजिए, मुट्ठी भींचकर मेरे साथ उन वीर जवानों के लिए बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। भाइयों और बहनों, सोचिए, जिस भारत मां की जय के नारे पर आपको गौरव होता है, कुछ लोगों को इससे भी शर्मिंदा होते देखा गया है। ये किस तरह के लोग हैं जिन्हें भारत माता के जयघोष से दिक्कत है, जिन्हें देश की परवाह नहीं है। साथियों, मोदी को उन्हें गाली देनी है, मैं जानता हूं। मोदी पर वो किसी भी तरह एक दाग लगा देना चाहते हैं, ये भी जानता हूं। लेकिन जानना चाहता हूं कि इसके लिए देश को ताक पर क्यों रख दिया गया है।
क्यों देश की सुरक्षा से खिलवाड़ किया जा रहा है? भाइयों और बहनों, आज देश के सामने दो पक्ष है। एक, एक पक्ष सत्य का है, सुरक्षा का है, सरकार का है, जो हर तरह से कोशिश कर रही है कि हमारी सेना की ताकत बढ़े। दूसरा पक्ष उन ताकतों का है जो किसी भी कीमत पर देश को कमजोर करना चाहता है। आप मुझे बताइए भाइयों, हमारे देश की सेना ताकतवर होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? देश की सेना सामर्थ्यवान होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? सेना के हाथ में आधुनिक हथियार होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? आज देश ये देख रहा है कि कांग्रेस उन ताकतों के साथ खड़ी है, हमारे विरोधी उन ताकतों के साथ खड़े हैं जो हमारी सेनाओं को मजबूत नहीं होना देना चाहते। ऐसे लोगों की कोशिशों को किन किन देशों से समर्थन मिल रहा है, ये भी देश देख रहा है। क्या कारण है कि यहां ऐसी भाषा कुछ नेता बोल रहे हैं, तालियां पाकिस्तान में बजाई जा रही है, ऐसा क्यों हो रहा है? साथियों, रामचरितमानस में एक चौपाई है। साथियों, रामचरितमानस में एक चौपाई है। गोस्वामी तुलसीदास जी ने लिखा है कि भगवान राम किसी का व्यक्तित्व समझाते हुए कहते हैं, जूठई लेना, जूठई देना, जूठई भोजन, जूठ चबेना। यानी कुछ लोग झूठ ही स्वीकार करते हैं, झूठ ही दूसरों को देते हैं, झूठ का ही भोजन करते हैं और झूठ ही चबाते रहते हैं।
कुछ लोगों ने इन्हीं पंक्तियों को अपने जीवन का मूल मंत्र बना दिया है और इसलिए ऐसे लोगों के लिए देश का रक्षा मंत्रालय भी झूठा है, देश की रक्षा मंत्री भी झूठी है, भारतीय वायुसेना के अफसर भी झूठे हैं, फ्रांस की सरकार भी झूठी है। अब तो उन्हें देश की सर्वोच्च अदालत भी झूठी लगने लगी है। लेकिन साथियों, लेकिन साथियों, सच को श्रृंगार की जरूरत होती नहीं है। सच को श्रृंगार की जरूरत नहीं होती और झूठ चाहे जितना भी बोला जाए उसमें जान नहीं होती है। लेकिन हमारे यहां बहुत बड़ी बात कही गई है कि जयेत सत्येन चानृतम, यानी झूठ बोलने की प्रवृत्ति पर सत्यवादिता से ही विजय प्राप्त होती है। मैं देशवासियों से स्पष्ट कहना चाहता हूं कि कांग्रेस सरकारों का इतिहास, सेनाओं के प्रति कांग्रेस का रवैया क्या रहा, ये देश कभी उनको माफ नहीं करेगा, देश कभी उसे भूलेगा नहीं। साथियों, करगिल युद्ध के बाद हमारी वायुसेना ने आधुनिक विमानों की जरूरत बताई थी। करगिल की लड़ाई के बाद, अटल जी की सरकार के बाद कांग्रेस ने 10 साल देश पर राज किया, लेकिन वायुसेना को मजबूत नहीं होने दिया। आखिर क्यों, किसके दबाव में? भाइयों और बहनों, रक्षा सौदों के मामले में कांग्रेस का इतिहास बोफोर्स घोटाले वाले क्वात्रोची मामा का रहा है। कांग्रेस सरकार के समय में हुए हेलीकॉप्टर घोटाले के आरोपी एक और अंकल क्रिश्चियन मिशेल को पकड़कर कुछ दिन पहले ही भारत लाया गया है।
और हम सभी ने ये भी देखा है कि कैसे इस आरोपी को बचाने के लिए कांग्रेस ने तुरंत अपना वकील अदालत में भेज दिया। मैं कांग्रेस से जानना चाहता हूं कि क्या वो इसलिए भड़की हुई है, झूठ पर झूठ बोल रही है, क्योंकि भाजपा सरकार जो रक्षा सौदे कर रही है उसमें कोई क्वात्रोची मामा नहीं है, कोई क्रिश्चियन मिशेल अंकल नहीं है। क्या इसलिए वो अब न्यायपालिका पर अविश्वास का माहौल पैदा करने में जुट गई है? न्यायपालिका को ही कटघरे में खड़ा करने में वो बराबर लगे हुए हैं। भाइयों और बहनों, हमारे लिए हमेशा दल से बड़ा देश है और जीवन पर्यंत आने वाली पीढ़ियों तक हमारा यही मंत्र रहेगा, दल से बड़ा देश है। आज मैं देश को कहना चाहता हूं कि जब देश की सुरक्षा की बात हो, सेना की जरूरतों की बात हो, सैनिकों के सम्मान की बात हो, केंद्र की भाजपा नेतृत्व वाली एनडीए सरकार सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखती है, राष्ट्रहित, देशहित, जनहित। यही हमारी परवरिश है, यही हमारी सरकार के संस्कार है। हम पूरा प्रयास कर रहे हैं कि भारत की सेनाएं किसी से कम न हो। हमारे लिए जान की बाजी लगाने वाले सैनिकों को कभी दिक्कत न हो। आखिर मैं उस मां के प्रति भी तो जवाबदेह हूं जो अपना बेटा सीमा पर भेजती है। मैं उस बहन के प्रति भी तो जवाबदेह हूं जिसने अपना भाई बॉर्डर पर भेजा है। जो परिवार, जो बच्चे अपने पापा का इंतजार कर रहे हैं, उनके प्रति भी तो मेरी जवाबदेही है। जब तक हमारी सरकार है, जब तक मैं हूं, सरकार ऐसे लाखों करोड़ों परिवारों के प्रति जवाबदेह होगी, एक परिवार के प्रति नहीं।
इसके लिए कड़े से कड़े फैसले लेना हो, हमारे कदम कभी पीछे नहीं हटेंगे। भाइयों और बहनों, हमारे जवानों की सुरक्षा के प्रति कांग्रेस का रवैया क्या रहा, ये मैं देश को फिर याद दिलाना चाहता हूं। साल 2009 में भारत की सेना ने एक लाख छियासी हजार बुलेट प्रूफ जैकेट की मांग की थी। 2009 से लेकर के 2014 तक पांच साल बीत गए, लेकिन सेना के लिए बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं खरीदी गई। केंद्र में हमारी सरकार बनने के बाद 2016 में हमने सेना के लिए पचास हजार बुलेट प्रूफ जैकेट खरीद करके उनको सुपुर्द कर दिए। मैं देश को यह भी जानकारी देना चाहता हूं, इस साल अप्रैल में पूरी एक लाख छियासी हजार बुलेट प्रूफ जैकेट का ऑर्डर दिया जा चुका है। ये जैकेट भारत की ही एक कंपनी बना रही है। भाइयों और बहनों, कांग्रेस के पापों के बारे में बताने के लिए इतना कुछ है कि बोलते बोलते शायद सप्ताह के सप्ताह निकल जाए। आज मैं देश को यह भी जानकारी देना चाहता हूं, अगर 2014 के बाद भी देश में कांग्रेस की सरकार बनती तो हमारा गौरव, देश का गौरव, तेजस लड़ाकू विमान हमेशा हमेशा के लिए डिब्बे में बंद कर दिया जाता, कोई पूछने वाला नहीं होता। कांग्रेस सरकार के समय तेजस के निर्माण से जुड़ी हर चीज को कमजोर करने का प्रयास यूपीए सरकार में हुआ। ये प्रोजेक्ट पहले ही बरसों से अटका हुआ था, लेकिन कांग्रेस सरकारों के दौरान इसे तेज करने की कोई कोशिश नहीं हुई।
भाजपा और एनडीए की सरकार आने के बाद हमने जुलाई 2016 में ये फैसला लिया कि तेजस को 45 स्क्वाड्रन में शामिल किया जाएगा। हमारी सरकार ने 83 नए तेजस विमान खरीद जाने, खरीदे जाने का प्रस्ताव स्वीकृति दे दी। इतना ही नहीं, तेजस विमान बनाने के हाल एचएएल की क्षमता को दो गुना करने के लिए पिछले साल 1400 करोड़ रुपए की भी मंजूरी दी गई। भाइयों और बहनों, स्वतंत्रता के बाद से ही कांग्रेस का यह तरीका रहा है। कांग्रेस सरकार के द्वारा किए गए हर रक्षा सौदे में कोई न कोई विदेशी मामा, कोई विदेशी अंकल, कोई चाचा, कोई भतीजा, कोई न कोई तो निकल आता है। और इसलिए जब पारदर्शिता और ईमानदारी से सौदे होते हैं तो कांग्रेस बौखला जाती है। एक तय रणनीति के तहत सेना पर ही धावा बोल देती है, सेना को कमजोर करने का प्रयास करने लगती है। साथियों, सेनाओं की मान मर्यादा वैसे भी कांग्रेस और उनके चेले चपाटों की कल्पना से परे है। जिस पार्टी के लोग हमारे सेनाध्यक्ष को गुंडा कहते हो और गुंडा कहने वाले को जहां पार्टी में ऊंचे पद पर बिठाया जाता हो, ऐसे लोगों से और क्या उम्मीद रखी जा सकती है। जिस पार्टी के लोग सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाते हो, अपनी सेना से ज्यादा दुश्मनों के दावों पर ज्यादा भरोसा रखते हो, उससे क्या उम्मीद क्या की जा सकती है। जिस पार्टी के लोग मामूली रकम सिर्फ सिर्फ 500 करोड़ रुपए रख करके फौज की आंख में धूल झोंकने का हीन प्रयास करते हो और 500 करोड़ रुपए में वन रैंक वन पेंशन का झूठा दिलासा देकर के फूल मालाएं पहनने लग जाते हो, ऐसे लोगों से क्या उम्मीद की जा सकती है। वन रैंक वन पेंशन का विषय भी तो 40 साल से लटका हुआ था, इसे भी हमारी सरकार ने पूरा किया।
ग्यारह हजार करोड़ रुपए से ज्यादा की राशि एरियर के तौर पर पूर्व सैनिकों को, फौजियों को मिल भी चुकी है। साथियों, कांग्रेस के राज में न जवान की परवाह की जाती है, न किसान की परवाह की जाती है। जवानों के बाद अब मैं विस्तार से किसानों की भी बात करूंगा। सत्तर साल में पहली बार देश की किसी सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने के बारे में सोचा है, तो वो हमारी सरकार है, एनडीए की सरकार है। किसानों की एक एक परेशानी समझकर, भविष्य की जरूरतों को समझकर, बीज से लेकर के बाजार तक हमारी सरकार ने नीतियां बनाई और उन्हें लागू कर रही है। हम बहुत ईमानदारी से, बहुत परिश्रम से किसानों को खेती से जुड़े संकटों से बाहर निकालने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन देश के किसानों को कांग्रेस का इतिहास, उसकी नीतियां, उसकी सच्चाई, उसकी धोखाधड़ी कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। कांग्रेस के पास इस बात का क्या जवाब है कि जब वो दस साल तक सत्ता में रही तो क्या उसने स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट को लागू क्यों नहीं किया? आखिर किसका दबाव था? क्यों उसने एमएसपी जैसे अहम विषय को जमीन के भीतर ही गाड़ दिया था? इस बात का जवाब कांग्रेस कभी नहीं देगी और न ही उसका बनाया इकोसिस्टम उससे कभी जवाब मांगेगा। लेकिन भाई और बहनों, केंद्र की एनडीए सरकार ने किसानों की आय बढ़ाने के लिए एमएसपी पर स्वामीनाथन कमेटी के रिपोर्ट को लागू किया। खरीफ और रबी की बाईस फसलों पर आज एमएसपी को सुनिश्चित किया गया है। कांग्रेस का इकोसिस्टम आपको कभी ये नहीं बताएगा कि सिर्फ इस एक फैसले से, और ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, सिर्फ इस एक फैसले से हमारे देश के किसानों को साठ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा मिलना तय हुआ है। साठ हजार करोड़ रुपए का फायदा। भाइयों और बहनों, मैं कांग्रेस से यह भी जानना चाहता हूं कि आखिर वो किसका दबाव था जो वो यूरिया की शत प्रतिशत नीम कोटिंग करने के फैसले से भागती रही। हमारा देश का किसान यूरिया के अभाव में लाठियां खाता था। कांग्रेस की सरकार उसका तमाशा देखती रही। साथियों, मैं देश को फिर याद दिलाना चाहता हूं कि यही कांग्रेस सरकार थी जब किसानों से फसल बीमा के लिए 15% से ज्यादा प्रीमियम लिया जाता था। बीमा की राशि में भी कैपिंग होती थी। 30% फसल का नुकसान हुआ है या 40% का, इसी में भी बड़े-बड़े घोटाले के खेल खेले जाते थे। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना लाकर हमारी सरकार ने किसानों की इन सारी समस्याओं को दूर किया। आज अलग-अलग फसलों पर सिर्फ 1.5% से लेकर 5% तक का प्रीमियम, प्रीमियम किसानों से लिया जाता है। 100 रुपये में सिर्फ 1.5 रुपया, ज्यादा से ज्यादा 5 रुपया। अगर मैं पिछले 2 वर्ष का आंकड़ा दूं तो किसानों से प्रीमियम के रूप में 8,000 करोड़ रुपया लिए गए पूरे देश में। पूरे देश में 8,000 करोड़। लेकिन आपदा के बाद, फसल खराब होने के बाद किसानों को 33,000 करोड़ रुपए से ज्यादा की मदद उससे मिली। 8,000 के सामने 33,000 करोड़ किसान के पास गया। यानी जितना किसानों से लिया उससे 4 गुना से ज्यादा वापस किया गया। साथियों, बीते कुछ समय से कर्ज माफी को लेकर भी कांग्रेस बड़ी-बड़ी बातें कर रही है, लेकिन ये भी सिर्फ धोखा है, झूठ है। कर्नाटक में कांग्रेस ने किसानों से कर्ज माफी का वादा किया था, सिर्फ 10 दिन की बात कही गई थी, लेकिन आज 6 महीने बाद सच्चाई कुछ और है। अभी 2-3 दिन पहले ही अखबारों ने विस्तार से रिपोर्ट छापी है कि कर्नाटक में 6 महीने में 1000 किसानों को भी कर्ज माफ नहीं हुआ है। सोचिए, 1000 को भी नहीं। सैकड़ों किसानों के खिलाफ अदालतों ने कार्रवाई शुरू कर दी है, उनके खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट निकल रहा है। कांग्रेस पूरी ताकत लगा रही है कि ये सच्चाई दब जाए, छिप जाए, देश के किसानों के सामने न आए।
लेकिन किसानों से की जा रही है धोखाधड़ी उन्हें हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद कर देने वाली है। कांग्रेस की साजिश को BJP सरकार घर घर जाकर के पहुंचाएगी। साथियों, याद करिए 2008 में भी कांग्रेस ने देश भर के किसानों को ऐसी ही कर्ज माफी का वादा किया था। तब देश के किसानों पर 6 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज था, लेकिन कांग्रेस सरकार ने कर्ज माफी की कितनी की? 6 लाख करोड़ का कर्ज, और किया कितना? सिर्फ साठ हजार करोड़। कहां 6 लाख करोड़ और कहां साठ हजार करोड़। कितना बड़ा धोखा। इतना ही नहीं, कर्ज माफी की आड़ में ऐसे 35 लाख लोग करीब करीब वो निकल आए जो कर्ज माफ कर दिया गया, लेकिन वे कर्ज माफी के हकदार ही नहीं थे, पिछले दरवाजे से रुपये मार गए। भाइयों और बहनों, खेती किसानी से जुड़ा कोई भी सेक्टर हो, कांग्रेस ने उसे मजबूत करने की और कभी भी ध्यान नहीं दिया। फूड प्रोसेसिंग हो, बीज की क्वालिटी में सुधार हो, एग्रीकल्चर रिसर्च हो, खेती से आय बढ़ाने वाले अन्य साधन हो, सिंचाई की व्यवस्था हो, जितना प्रोत्साहन इन्हें सरकार से मिलने चाहिए था वो कांग्रेस ने कभी नहीं दिया। आज सैकड़ों नए कृषि विज्ञान केंद्र खोलकर 17 करोड़ से ज्यादा सोइल हेल्थ कार्ड देकर फूड प्रोसेसिंग में 100% एफडीआई करके देश भर में सैकड़ों नए स्टोर हाउसेस खोलकर पूरी सप्लाई चेन को मजबूत करके किसानों का खर्च कम करने और फसल की उचित कीमत दिलाने का प्रयास किया जा रहा है। साथियों, सरकार चाहे केंद्र की हो या फिर योगी जी की अगुवाई वाली यूपी की सरकार, हमारा एक ही मंत्र है, सबका साथ सबका विकास। इसको सुनिश्चित करने के लिए दिन रात हम लगे हुए हैं। यहां रायबरेली में भी आठ लाख लोगों के बैंक खाते खोले गए हैं। पौने दो लाख महिलाओं को मुफ्त गैस कनेक्शन दिया गया है। लगभग पचपन हजार घरों को मुफ्त बिजली कनेक्शन देकर रोशन किया गया है। आप सभी का अभूतपूर्व सहयोग सरकार के प्रयासों को शक्ति दे रहा है। आपके सहयोग की ये शक्ति है कि सामान्य से सामान्य मान के जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लाने में हम सफल हो पा रहे हैं। आने वाले समय में सरोकार और सहयोग की इस भावना को हम और मजबूत करना है, मिलकर के करना है। रायबरेली समेत पूरे उत्तर प्रदेश के तेज विकास के लिए हर स्तर पर हमें मिलकर आगे बढ़ना है। इसी विश्वास के साथ एक बार फिर तमाम विकास परियोजनाओं के लिए आप सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूं। आप यहां भारी संख्या में हमें आशीर्वाद देने पहुंचे, इसके लिए भी मैं आप सबका हृदय से धन्यवाद करता हूं। मेरे साथ जोर से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। बहुत बहुत धन्यवाद।
हम बहुत आभारी हैं आपके। आपने अपने व्यस्ततम पलों में से कुछ पल चुराकर हमारे नाम किए। रायबरेली की जनता, उत्तर प्रदेश की जनता आभारी है आपकी।
BJP के शेरों में ये बब्बर शेर दिखाई दे। हाँ, BJP के शेरों में ये बब्बर शेर दिखाई दे।
पाकिस्तान के हुक्मरान सुन ले, हमारे 18 जवानों का बलिदान बेकार।